Welcome back guys. Antara injection को लगवाने के बाद देखा गया है कि बहुत सारी ऐसी महिलाएं होती हैं जिनको पीरियड्स नहीं आती हैं और महिलाएं बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अंतरा इंजेक्शन को लगवाने के बाद कितने दिनों के बाद पीरियड्स आते हैं। देखिए गाइस, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बता दूं कि ये जो आप लोग अंतरा इंजेक्शन लगवाते हो ये एक हार्मोनल इंजेक्शन होता है। इसके अंदर एक सिंथेटिक हार्मोन होता है। इस हार्मोन का नाम होता है मेड्रोक्सी प्रोजेस्टेरोन एसीटेट। ये फीमेल बॉडी में पाए जाने वाले प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का एक सिंथेटिक वर्जन होता है, ठीक है। जब ये इंजेक्शन किसी महिला को लगता है तो उस महिला की बॉडी में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का लेवल एकदम से इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। और फीमेल की जो बॉडी है वो शॉक हो जाती है कि ये क्या हुआ, एकदम से ये प्रोजेस्टेरोन का जो लेवल है वो इंक्रीज कैसे हुआ। महिला के ब्रेन को, दिमाग को लगता है कि जो महिला है वो प्रेग्नेंट हो चुकी है, ठीक है। और ब्रेन क्या करता है, जो मंथली साइकिल में अंडा जो फूटता है, जो ओवल्यूशन होता है, उसको होने से ब्रेन रोक देता है। अब अगर किसी महिला को ओवल्यूशन नहीं होगा, अंडा नहीं फूटेगा, तो फिर वो स्पर्म से नहीं मिल पाएगा, शुक्राणु से नहीं मिलेगा। और अगर स्पर्म और अंडा एक दूसरे से नहीं मिलेंगे तो प्रेगनेंसी नहीं होगी, राइट। तो इस प्रकार ये जो इंजेक्शन है ये आप लोगों को लगभग लगभग 84 डेज तक प्रेगनेंसी से बचाता है। अक्सर ये देखा गया है कि इस इंजेक्शन को लगवाने के बाद महिलाओं को पीरियड्स नहीं आते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये जो इंजेक्शन है इसका मेन काम ओवल्यूशन को होने से रोक देना है, ठीक है। किसी महिला को ओवल्यूशन इसलिए होता है, अंडा इसलिए फूटता है ताकि महिला कंसीव कर सके, ठीक है। अब ब्रेन को क्या लगता है कि जिस महिला को ये इंजेक्शन लगा है वो महिला प्रेग्नेंट है। तो आप लोगों ने कभी सुना है कि प्रेगनेंसी के समय किसी महिला को पीरियड्स आ रही हैं या रेगुलर मंथली साइकिल की ब्लीडिंग हो रही है? ऐसा नहीं होता है, राइट। प्रेगनेंसी में अगर किसी महिला को पीरियड्स आते हैं तो जो बच्चा अंदर है बच्चेदानी के अंदर, वो बाहर निकल जाएगा। तो किसी भी महिला को पीरियड्स नहीं आते हैं प्रेगनेंसी के टाइम। सेम ऐसा ही इस इंजेक्शन को लगवाने के बाद होता है। बट कई कई महिलाएं ऐसी होती हैं जिनको ये इंजेक्शन सूट नहीं करता है और उनको 1 से 2 मंथ तक या तो स्पॉटिंग होती है, लाइट ब्लीडिंग होती है या फिर हैवी ब्लीडिंग होती है। ये 1 से 2 मंथ तक होता है, फिर उसके बाद महिलाओं को एमनोरिया आ जाता है, पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं। फिर महिलाएं जब तक इस इंजेक्शन को लगवाती रहती हैं उनको मंथली साइकिल आना बंद हो जाता है क्योंकि उनको ओवल्यूशन ही नहीं हो रहा होता है। तो यहाँ पर ज़्यादातर केसेस में महिलाओं को क्या लगता है कि उनकी बच्चेदानी खराब हो गई है, या फिर उनकी बच्चेदानी में गंदा खून इकट्ठा हो रहा है, वो निकल नहीं रहा है, क्योंकि महिलाओं को लगता है कि अगर उनका मंथली साइकिल आ रहा है, पीरियड्स आ रहे हैं तो सब कुछ हो गया, उनकी बॉडी प्रॉपरली वर्क कर रही है, बच्चेदानी प्रॉपरली वर्क कर रही है, लेकिन उनको अगर पीरियड्स नहीं आ रहे हैं तो उनकी बॉडी ख़राब है, बच्चेदानी ख़राब है और उनकी बॉडी में गंदा खून इकट्ठा हो रहा है। ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। ये इस इंजेक्शन के काम करने का तरीका है। अब बात आती है कि अगर किसी महिला को इस इंजेक्शन को लगवाने के बाद पीरियड्स नहीं आ रही हैं तो क्या ये कोई चिंता का विषय है, कोई प्रॉब्लम वाली बात है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। अब बात आती है कि इस इंजेक्शन को लगाने के बाद पीरियड्स कब आते हैं। तो देखिए, ये जब इंजेक्शन आप लोग लगवाना बंद कर देते हैं तो लगभग लगभग 3 मंथ के बाद आप लोगों को पीरियड्स वापस से आने लगते हैं। और ज़्यादातर केसेस में मैंने ये देखा है, ये पाया है कि महिलाओं को जो पीरियड्स हैं वो 6 महीने से पहले पहले आ जाते हैं। बट अगर 6 महीने तक भी किसी महिला को पीरियड्स नहीं आते हैं तो आप लोगों को ज़्यादा टेंशन लेने की, स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। इमीडिएटली आप अपने नियरेस्ट किसी भी डॉक्टर से मिलोगे तो हमारे पास कुछ दवाइयाँ होती हैं, उनसे आपके पीरियड्स आने लगते हैं और पीरियड्स रेगुलेट भी हो जाते हैं। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल और बेनिफिट रही होगी। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.